मेरे सभी किसान भाइयों को नमस्कार, मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे क्रिस्टल कंपनी की amora दवाई के बारे में। जी हां दोस्तों, इस दवाई के बारे में आपने बाजार में खूब नाम सुन रखा है और इस दवाई के बेहद ही अच्छे परिणाम आते हैं, ये हम सबको पता है। लेकिन इस वीडियो के माध्यम से आपको इस दवाई की बहुत ज्यादा गहन रिसर्च करके जानकारी देंगे कि जैसे ये दवाई आपको कौन-कौन सी फसल में उपयोग में लेनी है, इसके टेक्निकल नाम के बारे में बताएंगे, इसकी डोज के बारे में आपको समझाएंगे और इसकी पूरी विधि के बारे में आपको तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां देंगे कि किस तरीके से ये दवाई कैसे काम करती है और इसके कैसे कैसे परिणाम आते हैं और इस दवाई को आपको करने का तरीका भी समझाएंगे और लास्ट में आपको सावधानियां क्या-क्या रखनी चाहिए amora दवाई करते समय, इन सब के बारे में भी जानकारी देंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ में ऐसे ही बने रहिए। आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं कि जो amora दवाई है इसका मुख्य रूप से उपयोग आप सोयाबीन और कपास में ही कर सकते हैं, अन्य दूसरी फसलों में आप इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं। ये एक खरपतवार नाशक दवाई है और इसमें दो तरह के टेक्निकल होते हैं, Fomesafen 12% है और Quizalofop ethyl 13% SC फॉर्मुलेशन में है, सॉरी 3% SC फॉर्मुलेशन में है। और यही दो टेक्निकल है जो इस दवाई को बेहद ज्यादा घातक, बेहद ज्यादा ताकतवर और बेहद ज्यादा प्रभावी बनाते हैं, क्योंकि ये बाजार में उन चुनिंदा दवाइयों में से एक है जिसमें अन्य किसी खरपतवार नाशक को मिलाए बगैर ये बहुत ही ज्यादा तमाम तरह के कचरों को, तमाम तरह के खरपतवारों को नष्ट करता है, जला देता है और वापस उगने भी नहीं देता है। और एक ही खरपतवार नाशक ऐसा है जो चौड़ी पत्ती और सकड़ी पत्ती पे एक ही खरपतवार बिल्कुल तरीके से नियंत्रण करता है, बहुत प्रभावी ढंग से काम करके देता है। और अगर हम बात करें इसकी डोज की तो 500 से 600 ml पर एकड़ के हिसाब से आपको इसका डोज लेना है। 600 ml आप एक एकड़ का डोज मान के चलिए, लेकिन आपको अन्य किसी भी दवाई का इसमें उपयोग करने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती है। अगर हम बात करें इसके महत्वपूर्ण बातों की तो दोस्तों ये चौड़ी और सकड़ी पत्ती वाले तमाम खरपतवारों को नष्ट करता है बिना किसी दवाई के मिलाए हुए। ये इसकी बहुत ही ज्यादा खास बात है। जैसे कि मैं अगर नाम लेकर बताऊं तो फूलकिया, चिरपोटा, लसुआ, जंगली चौलाई, बोखना, हजार दाना, छोटी दूधी, बड़ी दूधी, गुलतेवड़ी, गाजर घास, पत्थरचट्टा, खूनी जीरा, साँवा, बट्टा, बट्टा चारा, मकड़ा घास, बर्रू, दूब घास, कंगी घास, सुनहरी घास, सरकंडा, घोड़ा घास, जंगली ज्वार आदि को नियंत्रण करने के लिए किया जाता है। मेरे हिसाब से कोई सा भी खरपतवार ये नहीं छोड़ती है। यहाँ तक कि कांचरे की बेलड़ियाँ, बोकना, जंगली चौलाई, आधा सीसी, सिरपट्टा, सभी तरह के खरपतवारों को नष्ट करती है और उनको आगे भी नहीं उगने देती है। ये इसकी बहुत ज़बरदस्त खासियत है। और ये तभी काम करेगी जब खेत में पर्याप्त नमी होगी, जैसा कि मैं अन्य खरपतवार नाशक के लिए भी बताता रहता हूँ कि बिना नमी के कोई भी खरपतवार नाशक दवाई हमें कभी भी नहीं करनी चाहिए। बेहतर परिणाम के लिए चिपको के साथ स्टिकर, जिसको कि हम सामान्य भाषा में स्टिकर बोलते हैं, चिपको बोलते हैं, उसका अगर आप प्रयोग करते हैं तो इसका परिणाम और ज़्यादा आपको अच्छा देखने को मिलेगा। बहुत ज़्यादा ये प्रभावी ढंग से आपको काम करती हुई दिखाई देगी। और अगर हम बात करें, ये चौड़ी और सकड़ी पत्ती दोनों ही तरह के घासों को नष्ट करती है। इसी वजह से इस दवाई को बहुत ही ताकतवर माना जाता है और इसी वजह से इस दवाई की मार्केट में बहुत अच्छी पहचान भी है। क्रिस्टल कंपनी की अमोरा दवाई के साथ में आपको बिना कोई खरपतवार नाशक दवाई के साथ मिलाए हुए भी चौड़ी और सकड़ी पत्ती के तमाम कचरों को एक ही ऐसा प्रोडक्ट है जो बिल्कुल तरीके से साफ़ करता है, खत्म करता है, उगने भी नहीं देता है। ये थी तमाम महत्वपूर्ण जानकारियाँ क्रिस्टल की अमोरा के बारे में। अगर हम बात करें सावधानियों की, तो दोस्तों कोई भी दवाई हो सावधानी रखना बेहद ज़रूरी है। जैसे कि ये सभी जहरीले पदार्थ होते हैं तो बच्चों को इन सभी दवाइयों से हमें दूर रखना है। दवाई का स्प्रे करते समय हाथ में दस्ताने, मुँह पे मास्क हमेशा लगा के रखना है। खाली पेट हमें कभी भी खेत में स्प्रे करने नहीं जाना है। जब भी आप दवाई का स्प्रे करें तो बेहतर परिणामों के लिए फ्लैट फ़ैन नोजल और नैपसेक स्प्रे पंप का ही उपयोग करना है। हवा से विपरीत दिशा में कभी भी हमें स्प्रे नहीं करना है। जिस दिशा में हवा चल रही हो उसी दिशा में आपको स्प्रे करना है, ताकि दवाई की एक बूंद मात्र भी वेस्ट नहीं जाए, ना आपके शरीर पर आकर वापस लगे। और अंत में सबसे महत्वपूर्ण बात है दोस्तों कि ये जितनी भी दवाइयाँ हैं इनको आप जब पूरी तरीके से खत्म कर लें तो बॉटल को नष्ट करके वहीं ज़मीन में गाड़ कर चले आए। अन्य किसी भी उपयोग में आपको इनको नहीं लेना है। ये मानव शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा घातक साबित हो सकती हैं। तो ये थी तमाम तरह की सावधानियाँ अमोरा दवाई के बारे में। आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे अडामा कंपनी की बरोज दवाई के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड और इमाबेक्टिन बेंजोएट का एक ज़बरदस्त मिश्रण है जो केवल अडामा कंपनी के पास ही है अभी तक तो। तो प्लीज़ इस वीडियो को देखने के लिए और ये जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करते रहिए, हमें ऐसे ही प्यार देते रहिए दोस्तों। जितना ज़्यादा हो सके हमारे वीडियोस को शेयर करिए आपके फेसबुक हैंडल पे, आपके इंस्टाग्राम हैंडल पे और आपके व्हाट्सएप स्टेटस पे, व्हाट्सएप ग्रुप में हमारे वीडियोस को फैलाइए दोस्तों, ताकि हमें मोटिवेट हो और हम आपको ज्यादा से ज्यादा जानकारी उपलब्ध करा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नोटिफिकेशन का बेल आइकन तो आपको जरूर प्रेस करना है ताकि आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे। दोस्तों नमस्कार।